हेलो बच्चों, मैं शांक आप सभी का स्वागत करता हूं अपने YouTube channel Shashank study circle में। तो आज हम प्रेजेंट हैं फिर से क्लास टेन की इतिहास की एक और वीडियो के साथ, जिसमें कि आज हम चैप्टर नंबर टू जो है आपका समाजवाद एवं साम्यवाद, उसका जो है आज हम लोग लघु उत्तरीय एवं दीर्घ उत्तरीय जितने सारे प्रश्न हैं सभी का उत्तर हम इस वीडियो में करेंगे। सो वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, नहीं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। और यदि आपने इसकी पिछली वीडियो या पहले चैप्टर की वीडियो नहीं देखी है तो उसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में दी गई है। और हमारे चैनल पर संस्कृत, हिंदी, साइंस एवं अलग अलग जितने सारे सब्जेक्ट क्लास टेन में चलते हैं, इसके साथ साथ क्लास नाइन की वीडियो हमारे चैनल पर है, तो आप जाकर विजिट कर सकते हैं। तो वीडियो को उन तक शेयर कीजिए जिनको इस वीडियो की ज़रूरत है। तो आइए अब हम लोग क्या है कि सबसे पहला जो हमारा क्वेश्चन है, रूसी क्रांति के किन्हीं दो कारणों का क्या वर्णन कीजिए। तो देखिए हमने इसका उत्तर क्या है बहुत ही अच्छे वर्ड में लिखा है ताकि आपके एग्जाम में काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल हो। तो लिखा है हमने कि रूसी क्रांति के दो कारण निम्नलिखित हैं। देखिए पहला क्या था कि जार की निरंकुशता एवं अयोग्य शासन जो था रूस में एक राजनीतिक संरचना की थी। ठीक है, राजनीतिक संरचना बना लिया था, यानी उसके अंतर्गत जितने भी व्यक्ति थे सभी क्या थे, एकदम राजनीति वाले थे, यानी जार को बर्बाद करने में लगे थे। गलत सलाह कारों के कारण क्या हुआ, जार की स्वेच्छाचारिता बढ़ती गई, यानी गलत जो मतलब उसके जो सलाहकार थे वो भी गलत थे, वो क्या है मन बढ़ा के रखते थे अपने जार का, तो उसके कारण उसको लगता हाँ हाँ जो है सो हम ही हैं। और जनता की स्थिति क्या हो गई, बद से बदतर हो गई, क्योंकि जानते हैं कि जो लोग स्वार्थी होते हैं वो सिर्फ अपने माम सोचते हैं, ना कि जनता की भलाई के बारे में। उसके बाद है देखिए दूसरा कारण क्या है कि कृषकों की दयनीय स्थिति हो गई। क्या हो गई, इसके कारण क्या था कि कृषकों के पास पूंजी की कमी थी, ठीक है, पूंजी का अभाव था, कर का बोझ, क्योंकि सरकार क्या है कर कभी भी बंद नहीं कर रही थी, वे दबे हुए थे, यानी कर्ज के बोझ से जो मजदूर थे, गरीब किसान थे, वो दबे हुए थे। ऐसे में किसानों के पास क्या है क्रांति के अलावा क्या है कोई दूसरा कारण बचा ही नहीं था। इस इसी का कारण था कि रूसी क्रांति हुआ। और यही हमारा जो प्रश्न का क्या है उत्तर है। तो आपको ऐसे करके क्या है प्रश्न को यदि आप लिखेंगे डिटेल तरीके से तो आपको क्या एग्जाम में काफ़ी अच्छे नंबर जो है एग्जामिनर देगा। और हम होप करते हैं कि आप ऐसा ही लिखें ताकि आपका जो एग्ज़ाम में है ज़्यादा से ज़्यादा मार्क आप ऑब्टेंड करें। और इसके द्वारा क्या है कि हम भी थोड़े प्रफुल्लित हों कि हाँ चलिए कोई बच्चा हमारे चैनल के द्वारा पढ़ कर क्या है एग्ज़ाम में टॉप किया। तो आइए हम लोग क्या है अब दूसरा क्वेश्चन, तो दूसरा क्वेश्चन आइए अब हम लोग देखते हैं। तो दूसरा क्वेश्चन हमारा यहाँ कहता है कि रूसीकरण की क्रांति हेतु कहाँ तक उत्तर, यानी रूसीकरण की जो नीति आई क्रांति हेतु कहाँ तक उत्तरदायी थी। तो चलिए दूसरा जो उत्तर है देखिए हमने यहाँ पर लिखा है, थोड़ा सा इसका लॉन्ग उत्तर है बट काफ़ी अच्छा हमने उत्तर इसका लिखा है। तो दिया क्या है कि सोवियत रूस जो था विभिन्न राष्ट्रीयताओं का देश था, यानी बहुत सारे राष्ट्र उसमें मिल के बने हुए थे। सोवियत संघ देखते हैं आज क्या वर्ल्ड का सबसे बड़ा देश है और क्षेत्रफल की दृष्टि से ही सबसे बड़ा देश है।
तो क्या है, विभिन्न राष्ट्रों का देश था जहाँ मुख्यतः स्लाव जाति के लोग, यानी वहाँ क्या स्लाव जाति के लोग रहते थे। इसके अतिरिक्त लोग भी थे, यानी वहाँ क्या है कि इस जाति के अतिरिक्त भी और कई जाति के लोग वहाँ क्या निवास करते थे। वे भिन्न भिन्न भाषा बोलते थे, उनका रस्म रिवाज भिन्न भिन्न था, ठीक है। परंतु रूस में क्या था, अल्पसंख्यक जार निकोलस द्वितीय द्वारा क्या किया गया कि रूसीकरण की नीति ला दिया। रूसीकरण की नीति क्या थी कि आपको क्या है, जब आप यहाँ रहेंगी तो यहाँ की शिक्षा, संस्कृति, वेशभूषा, भाषा आपको क्या यही वाला करना, ना कि आप जिस देश से हैं आपको उसके उसका करना है, ठीक है। इसके अनुसार क्या हुआ, देश के लोगों पर रूसी भाषा, शिक्षा, संस्कृति लादने का प्रयास किया गया। इससे क्या हुआ, अल्पसंख्यकों में हलचल मची। यानी होगा भाई कि अगर बाई चांस आपको कोई कहे कि अपनी संस्कृति को छोड़ के आप दूसरी संस्कृति में जाए तो जायज़ है कि जो लोग होंगे उसमें क्या है, काफ़ी ज़्यादा हलचल मचेगी। और क्या हुआ, अठारह सौ अड़सठ ईस्वी में इसी नीति के विरुद्ध जो क्या है कि पोलो ने विद्रोह कर दिया। यानी इसी नीति को लेके, यानी रूसीकरण की नीति को लेके क्या हुआ, पोलो जो थे उन्होंने विद्रोह कर दिया। परंतु जार निकोलस की क्या है, निर्दयता पूर्वक क्या है, इस आंदोलन को दबा दिया गया, लेकिन इससे कुछ हुआ नहीं, ठीक है। इससे क्या हुआ कि एक ही चीज़ हुआ कि रूसी राजतंत्र के प्रति क्या वो लोगों का जो गुस्सा है, यानी लोगों का जो आक्रोश है वो बढ़ता गया। और बाद में क्या है, यही कारण हुआ कि जार निकोलस द्वितीय का क्या है, आगे चल के पतन हो गया। ये हमने लिखा नहीं, लेकिन ये बताने का एक तरीका है ताकि आप बेहतर ढंग से समझ सकें। तो वीडियो पसंद आ रही हो तो प्लीज़ लाइक कर दें। चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर इसी का देखते हैं, क्वेश्चन नंबर तीन। चलिए इसी का क्वेश्चन नंबर तीन कहता है कि साम्यवाद एक, एक नई आर्थिक एवं सामाजिक व्यवस्था थी कैसे, यानी समाज साम्यवाद जो था एक नई आर्थिक एवं सामाजिक व्यवस्था थी कैसे। देखिए इसका उत्तर हमने बहुत ही अच्छे वर्ड में लिखा है, आप इसका प्रयोग क्या है कि अपने बोर्ड एग्जाम में कर सकते हैं। और यदि आपको यही नोट्स चाहिए तो हमारा जो टेलीग्राम चैनल है Shashank study circle class ten, वहाँ पर जाइए तो आपको हमारे जितनी सारी वीडियो हैं आपको वहाँ पर उसकी क्या है पीडीएफ लिंक देखने को मिल जाएगा, आप वहाँ से पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। उसके बाद क्या है, और जाइए तो जल्दी से हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कीजिए और सारे जो पीडीएफ है वहाँ पर उपलब्ध है, आप पीडीएफ डाउनलोड करके क्या है आप उसको अपने उत्तर में शामिल कर सकते हैं। तो देखिए इसका उत्तर में लिखा है कि कार्ल मार्क्स ने एंगल्स के राजा के साथ मिलकर 1848 में एक साम्यवादी घोषणा पत्र प्रकाशित किया। यानी जो कार्ल मार्क्स थे बहुत ही अच्छे व्यक्ति थे, तो उन्होंने क्या किया, एंगल्स के साथ मिलकर 1848 में क्या किया, एक अध्यादेश यानी साम्यवादी घोषणा पत्र लाया जिसे आधुनिक समाजवाद का जनक कहा जाता है। किसे? कार्ल मार्क्स को कहता है जनक कहा जाता है। इसने क्या किया, आर्थिक, सामाजिक एवं राजनीतिक विचारों को स्पष्ट रूप से व्यक्त किया। यानी इसके द्वारा क्या हुआ कि जो, जो मुद्दा था, यानी जो सामाजिक मुद्दा था, आर्थिक मुद्दा एवं राजनीतिक क्या था, सारे जो मुद्दे थे वो क्या हुए, यानी राजनीतिक विचार का स्पष्ट रूप से व्यक्त किया। इसने क्या किया, पूंजीवाद का विरोध कर वर्गहीन समाज की स्थापना में क्या किया, महत्वपूर्ण योगदान दिया। यानी पूंजीवाद यानी जो कंपनी की बागडोर जो है किसी पूंजीपति के हाथ में न जाकर जनता के हाथों में रहे, इसमें क्या किया उन्होंने काफ़ी बड़ा योगदान दिया। कौन सा, साम्यवाद के द्वारा, साम्यवाद की एक नई जो आर्थिक नीति लाई गई, यानी जो ये जो घोषणा पत्र लाया गया, इसके द्वारा क्या है कि जो सत्ता है वो पूंजीवादों के हाथों में न जाकर जनता के हाथों में रहे, ऐसा क्या किया घोषणा पत्र में लाया गया। तो चलिए ये था हमारा क्वेश्चन नंबर लघु उत्तरीय का तीन। चलिए हम लोग देखते हैं लघु उत्तरीय के क्वेश्चन नंबर चार को। चलिए क्वेश्चन नंबर चार कहता है इसी का कि नई आर्थिक नीति मार्क्सवादी सिद्धांतों के साथ समझौता था कैसे। चलिए इसका उत्तर भी हमने काफ़ी अच्छे ढंग में लिखा है कि लेनिन क्या था, एक कुशल सामाजिक चिंतक एवं व्यवहारिक राजनीतिक था। उसने यह स्पष्ट देखा कि तत्काल प्रभाव से पूरी तरह समाजवादी व्यवस्था लागू करना या एक पूंजीवाद से टकराना क्या असंभव जल्दी नहीं है। अतः क्या किया, एक नई आर्थिक नीति की घोषणा की जिसमें मार्क्सवादी मूल्यों की क्या क्या तरजीह दिया गया, यानी मार्क्सवादी जो नीति थी लेनिन के द्वारा क्या उसको भी क्या किया गया, अपनाया गया, ताकि पूंजीवाद और समाजवाद दोनों के बीच क्या रहे, संतुलन बना रहे। आप जानते हैं कि रूस में आज भी क्या है, साम्यवादी क्या है व्यवस्था वहाँ चलती है, वहाँ न तो पूंजीपति वर्ग है ना कोई और, वहाँ जो भी चीज़ें हैं वो सरकार के क्या है अधीन है। यदि आपको वहाँ घर भी बनाना है तो सरकार ही बना देगी, ज़मीन भी है तो वो सरकार के ही अंडर में है। इसीलिए क्या है कि वहाँ पूंजीपति वर्गों का क्या है कोई ज़्यादा महत्व नहीं दिया जाता है। ठीक है, तो चलिए अब देखते हैं, बहुत ही अच्छा उत्तर है, तो देखते हैं, चलिए हम लोग देखते हैं इसका क्वेश्चन नंबर पाँच। चलिए क्वेश्चन नंबर पाँच कहता है कि प्रथम विश्व युद्ध में रूस की पराजय क्रांति हेतु मार्ग प्रशस्त किया कैसे। देखिए इसका उत्तर भी काफ़ी अच्छा है कि प्रथम विश्व युद्ध में क्या हुआ कि रूस की पराजय रूसी क्रांति का तत्कालिक कारण बना। अब कारण क्या था, क्योंकि क्या हुआ कि युद्ध के मध्य में जार क्या किया, अपने सेनापति को हटा दिया और अपने खुद का कमान जो है यानी सेनापति का कमान अपने हाथों में ले लिया। अब इसके कारण क्या हुआ कि, कि लेने के कारण क्या हुआ, जरीना उसके तथाकथित गुरु जो हुए रासपुटिन जो कि पादरी थे, उनके निकृष्टतम व्यक्ति को क्या किया, षड्यंत्र का मौका, यानी राजा के नज़दीक जो क्या थे, जो ये दोनों थे, उनको क्या किया, षड्यंत्र करने का मौका मिल गया, जिसके कारण क्या हुआ, राजतंत्र की जो प्रतिष्ठा थी वो भी क्या हुई, गिर गई, जिसके कारण क्या है कि जो क्रांति का मार्ग हुआ वो क्या हुआ, प्रशस्त हुआ। तो I hope video पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें। तो चलिए हम लोग चलते हैं अब लोग हम लोग दीर्घ उत्तरीय प्रश्न की ओर। अब हम लोग क्या है किसके दीर्घ उत्तरीय जो प्रश्न दिए गए हैं इसका उत्तर करेंगे। तो कहता है कि दीर्घ उत्तरीय प्रश्न जो है सौ शब्दों में उत्तर देना। तो पहला प्रश्न है रूसी क्रांति के कारणों की विवेचना करें। याद रखना है question number one and question number तीन, ये दोनों एक ही टाइप के क्वेश्चन है, परंतु एक बात है इसके कारण लिखना है, इसके उस क्रांति कारण जो प्रभाव है उसमें ये लिखना है। ठीक है, तो पहला क्वेश्चन कारण पूछता है। चलिए तो इसका उत्तर हमने काफ़ी देखिए बहुत अच्छा लिखा है कि जार, देखिए पॉइंट बाय पॉइंट हमने बना के लिखा है, ठीक है। पहला पॉइंट है क्या, जार की निरंकुशता। कहता है कि जार निकोलस द्वितीय जिसके शासनकाल में क्रांति हुई और दैवी अधिकारों में विश्वास रखता था, ठीक है, उसे आम लोगों की कोई चिंता नहीं थी। उसके द्वारा नियुक्त जो अफसरशाही व्यवस्था थी वो अस्थिर, जड़ एवं अकुशल थी, जिससे क्या हुआ कि जनता की जनता की स्थिति थी वो क्या हो गई, बद से बदतर हो गई। उसके बाद जो हमारा दूसरा पॉइंट हमने लिखा है किसानों की दयनीय स्थिति, ठीक है। इससे क्या हुआ कि किसानों के पास क्या हो गया, पूंजी का अभाव हो गया, ठीक है, तथा वे कर के बोझ से पहले ही दबे हुए थे। ऐसे में उनके पास क्रांति के सिवा कोई दूसरा चारा नहीं था। तीसरा देखिए कारण है मजदूरों की दयनीय स्थिति। क्या था, मजदूरों को अधिक काम के बदले कम मजदूरी मिलती थी, ठीक है, इनके साथ दुर्व्यवहार किया जाता था। वे अपने मांगों के लिए क्या है, हड़ताल कर भी नहीं सकते, क्योंकि अगर हड़ताल कर देंगे तो वो कमाएंगे क्या, और कमाएंगे नहीं तो खाएंगे क्या। नेक्स्ट है हमारा औद्योगिक औद्योगिकीकरण की समस्या। कहता है कि रूस में राष्ट्रीय पूंजी का अभाव था, वहाँ औद्योगिकीकरण के लिए विदेशी पूंजी पर निर्भरता थी। विदेशी पूंजीपति आर्थिक शोषण पूंजी पर विदेशी जो पूंजीपति आर्थिक शोषण को बढ़ावा दे रहे थे, अतः चारों ओर क्या हुआ, असंतोष का वातावरण बना हुआ था, क्योंकि जो पूंजीपति थे वो वहाँ की क्या है, पूरी सत्ता को हड़पना चाहते थे और पूंजीपति का राज करवाना चाहते थे। नेक्स्ट है हमारा लास्ट, रूसीकरण की नीति। जार निकोलस द्वारा जो लाया गया था रूसीकरण की नीति, जिसमें क्या था कि जो अलग जो अलग अलग राष्ट्र के लोग भी जो यहाँ रह रहे हैं उनको भी क्या है, यहीं की भाषा, यहीं की शिक्षा, यहीं की संस्कृति क्या है, लादने का प्रयास किया गया था, जिससे क्या हुआ कि जनता में राजतंत्र के प्रति क्या हो गया, विरोध उत्पन्न यानी आक्रोश बढ़ गया। इसके अलावा बहुत सारे महत्वपूर्ण बातें जिसको हमने लिखा नहीं क्योंकि बहुत बड़ा आंसर हो चुका है। इसके साथ हमने लिख दिया है कि इसके अलावा क्या हुआ, मार्क्सवाद यानी कार्ल मार्क्स का जो नीति था उसका प्रभाव भी क्या है, रूसी क्रांति का एक क्या हुआ, रूसी क्रांति के कारण कि क्या हुआ, एक महान कारण साबित हुआ। तो इस इस प्रकार क्या है कि आप क्या बोर्ड में आंसर्स लिखें, और क्योंकि इसमें विवेचना करने का है, ठीक है, विवेचना करने का था तो पॉइंट बाय पॉइंट बना के यदि आप आंसर को लिखते हैं तो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छा होगा। नेक्स्ट जो हमारा क्वेश्चन है कि नई आर्थिक नीति क्या है। चलिए बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है ये, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी है दीर्घ उत्तरीय में। चलिए तो हमने लिखा है कि लेनिन क्या था, एक कुशल सामाजिक चिंतन तथा व्यवहारिक राजनीतिक था। उसने यह स्पष्ट देखा कि तत्काल जो प्रभाव से क्या है, समाजवादी व्यवस्था लागू करना या एक साथ सारी पूंजीपति दुनिया से टकराना क्या संभव नहीं है। इसीलिए क्या किया उन्होंने उन्नीस सौ इक्कीस में उसने क्या किया, एक नई नीति की घोषणा की जिसे नई आर्थिक नीति कहते हैं। इसकी प्रमुख बातें थी, इसकी बातें कुछ कुछ निम्नलिखित थी। देखिए पहला कहता है, देखिए पॉइंट बाय पॉइंट बना के लिखिए ताकि जो उत्तर है वो इन्हेंस हो सके। पहला है कि विभिन्न स्तरों पर बैंक खोले गए। दूसरा है ट्रेड यूनियन की अनिवार्यता क्या हुई, समाप्त कर दी गई। तीसरा क्या था, किसानों से अनाज लेने के लिए एक निश्चित कर लगा, टैक्स लगा दिया गया, बचा हुआ अनाज जो बच जाएगा वो बाकी किसानों का है, ठीक है, उसका इस्तेमाल भी जैसे भी कर सकते थे। चौथा पॉइंट है कि यह सिद्धांत कायम रखा गया कि ज़मीन राज्य की है, वहाँ पर आज रसिया वगैरह में जाए तो सारा ज़मीन जो है वो सरकार की है, वो किसी व्यक्ति की नहीं है। परंतु क्या है कि वो ज़मीन फिर भी व्यवहार में किसानों को दी गई है, यानी वहाँ की खेती बाड़ी करने के लिए किसान क्या है ज़मीन को ले सकते हैं, परंतु क्या है उस ज़मीन पर भी अपना कब्जा नहीं जमा सकते हैं। पांचवा है कि 20 से कम कर्मचारी वाले उद्योगों को व्यक्तिगत रूप से चलाने का अधिकार मिल गया। नेक्स्ट है हमारा विदेशी पूंजी भी सीमित तौर पर आमंत्रित की गई। तो ये था कुछ चार या पा-, पाँच छः पॉइंट हमने लिखा है। आप चाहें तो कितना भी पॉइंट लिख सकते हैं, लेकिन कोशिश कीजिए कि कम से कम मिनिमम तीन से चार पॉइंट रहें, ठीक है। तो ये था हमारा क्वेश्चन नंबर दीर्घ उत्तरीय का दो। आइए देखते हैं दीर्घ उत्तरीय के क्वेश्चन नंबर तीन को। चलिए, दीर्घ उत्तरीय का क्वेश्चन नंबर तीन कहता है कि रूसी क्रांति के प्रभावों की विवेचना करनी है, ठीक है। रूसी क्रांति के प्रभाव, यानी पहले क्वेश्चन में था कारण, तीसरा है ये प्रभाव। तो कहता है हमने लिखा है कि रूस, देखिए पॉइंट बाय पॉइंट हमने यहाँ भी बनाया, स्टार मार्किंग मतलब पॉइंट है, ठीक है। तो हमने लिखा है कि इस क्रांति के पश्चात क्या हुआ, श्रमिक अथवा सर्वहारा वर्ग की सत्ता रूप से रूस में स्थापित हो गई तथा इसने क्या किया, अन्य क्षेत्रों में भी आंदोलन को प्रोत्साहित किया। दूसरा पॉइंट क्या कि रूसी क्रांति के बाद क्या हुआ कि विश्व विचारधारा के स्तर पर दो खेमों में विभाजित हो गया, साम्यवादी विश्व एवं पूंजीवादी विश्व, यानी वर्ल्ड जो है दो भागों में बढ़ गया, पहला साम्यवादी, दूसरा था पूंजीवादी, ठीक है। इसके अलावा इसके तत्पश्चात क्या हुआ, यूरोप भी विभाजित हो गया, वो भी पूर्वी और पश्चिमी यूरोप। तीसरा क्या था कि द्वितीय विश्व युद्ध के पश्चात क्या हुआ कि पूंजीवादी विश्व तथा सोवियत रूस के बीच शीत युद्ध की शुरुआत हुई और आगामी चार दशकों तक दोनों खेमों के बीच क्या शस्त्रों की होड़ लग चलती रही, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट चौथा है कि रूसी क्रांति के तत्पश्चात क्या हुआ कि आर्थिक नियोजन के रूप में एक नवीन आर्थिक मॉडल आया, आगे पूंजीवादी देशों ने भी इसे अपना लिया। इस प्रकार क्या है स्वयं पूंजीवाद के क्षेत्र में भी क्या हुआ, काफ़ी ज़्यादा परिवर्तन हो गया। लास्ट है हमारा कि इस क्रांति की सफलता ने क्या किया, एशिया और अफ्रीका में उपनिवेश मुक्ति को भी प्रोत्साहन किया, क्योंकि सोवियत रूस की साम्यवादी सरकार ने एशिया और अफ्रीका के देशों के साथ होने वाले राष्ट्रीय आंदोलन को क्या किया, वैचारिक रूप से समर्थन प्रदान किया। चलिए, तो ये था हमारा क्वेश्चन नंबर तीन। यदि आप इसकी पीडीएफ डाउनलोड करना चाहते हैं हमारे उत्तर की, तो टेलीग्राम चैनल पर जाइए और सर्च कीजिए Shashank study circle class ten. वहाँ पर हमारे जितने सारे सब्जेक्ट का हम पढ़ाते हैं, math, science, Hindi, Sanskrit, SST, सारे के आपको पीडीएफ देखने को मिल जाएंगे। तो चेकआउट जरूर कीजिए। वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, नया तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। तो चलिए चलते हैं इसी क्वेश्चन नंबर चार में। चलिए क्वेश्चन नंबर चार कहता है कि कार्ल मार्क्स की जीवनी एवं सिद्धांतों का वर्णन कीजिए। चलिए कार्ल मार्क्स के जीवन की बात की गई है तो कार्ल मार्क्स का जन्म जो है पाँच मई अठारह सौ अठारह को जर्मनी के राइन प्रांत के ट्रियर नामक एक यहूदी परिवार में हुआ था। इनके जो पिता थे हेनरिक मार्क्स, वे प्रसिद्ध वकील थे जिन्होंने बाद में चलकर क्या ईसाई धर्म को अपना लिया। मार्क्स ने बोन विश्वविद्यालय में क्या किया, विधि की यानी यानी जो लॉ कह सकते हैं, लॉ की शिक्षा की, परंतु 1836 में बर्लिन विश्वविद्यालय चले गए, जहां उनके जीवन को एक नया मोड़ मिला। ठीक है, मार्क्स हीगल के विचारों से प्रभावित थे क्योंकि कॉलेज में उन्हें मिले थे। 1843 में क्या हुआ, उन्होंने अपने बच्चन बचपन के मित्र जेनी से क्या किया, शादी कर ली। 1844 में जब वे क्या पेरिस गए तो उन्होंने फ्रेडरिक एंगल से क्या हुआ, दोस्ती यानी दोस्ती बढ़ाई और के जीवन भर क्या गहरी मित्रता बनी रही। मार्क्स ने क्या किया, एंगल्स के साथ मिलकर उन्नीस सौ अड़तालीस ईस्वी में एक साम्यवादी घोषणा पत्र प्रकाशित किया, जिसे आधुनिक समाजवाद का क्या है, बाइबल या जनक कहा जाता है। मार्क्स ने अठारह सौ सड़सठ में दास कैपिटल नामक पुस्तक की भी रचना की, जिसे समाजवादियों का बाइबल कहा जाता है। ठीक है, चलिए उसके बाद क्या इसी प्रश्न में पूछा गया था कि महत्वपूर्ण सिद्धांत, तो मार्क्स के क्या क्या कुछ सिद्धांत जो निम्नलिखित है। पहला द्वंद्वात्मक भौतिकवाद का सिद्धांत, दूसरा है वर्ग संघर्ष का सिद्धांत, तीसरा है इतिहास की भौतिकवादी व्याख्या, चौथा है मूल्य एवं अतिरिक्त मूल्य का सिद्धांत, एंड पांचवा है राज्यहीन व वर्गहीन समाज की स्थापना। ये सारे क्या है कुछ पॉइंट है मार्क्स के, तो ये इसके आप क्या है एग्जाम में पुट आउट करके क्या है अच्छा मार्क्स हासिल कर सकते हैं। तो चलिए अब चलते हैं इसके लास्ट क्वेश्चन में हम लोग क्वेश्चन नंबर पाँच में। चलिए इसका क्वेश्चन नंबर पाँच जो हमारा लास्ट है, कहता है यूटोपियन समाजवादियों के विचारों का समर्थन। यूटोपियन का मतलब होता है स्वप्नदर्शी, यानी जो स्वप्न देखने में विश्वास रखते हैं। तो यूटोपियन मतलब होता है स्वप्नदर्शी। कहता है समाजवादियों के विचार निम्न है, यानी इनके विचारों का वर्णन करता है करने। कहता है पहला पॉइंट है सेंट साइमन बे प्रथम यूटोपियन समाजवादी एवं फ्रांसीसी विचारक था जिसने समाज को निर्धन वर्ग के भौतिक एवं नैतिक उत्थान के लिए कार्य किया और लोगों के क्या के दूसरे को शोषण करने के बाद के बदले मिलजुल कर काम करने की बात कही। उन्हें घोषित किया कि प्रत्येक को उसकी क्षमता के अनुसार तथा प्रत्येक को उसके कार्य के अनुसार अनेक काम मिले। ठीक है, आगे यही समाजवाद का क्या हुआ मूलभूत नारा बन गया। तो ये देखिए सेंट साइमन साइमन बे जी थे, ये फ्रांस के थे, परंतु इन्होंने यूरोप में क्या है काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर हुआ, काफ़ी ज़्यादा काम उन्होंने, वे फ्रांस के थे और उन्होंने क्या किया यूरोप को जोड़ने के लिए काफ़ी ज़्यादा काम किया। चलिए तो पहला था। दूसरा है हमारा चार्ल्स फॉलीपर, वह आधुनिक औद्योगिकीवाद का विरोधी था जिसका मानना था कि श्रमिकों को छोटे नगर अथवा कस्बों में काम करना चाहिए। यानी ये जो था ये थोड़ा गलत था, इसको कोई क्या है लोग क्या है सुनने को बिल्कुल भी तैयार नहीं थे। तीसरा है कि लुई ब्ला फ्रांसीसी यूटोपियन चिंतकों में एकमात्र व्यक्ति था जिसने राजनीति में हिस्सा लिया। ठीक है, वो राजनीति में घुस गया। उसका मानना था कि आर्थिक सुधारों को प्रभावकारी बनाने के लिए पहले राजनीतिक सुधार क्या है आवश्यक है, क्योंकि जानते हैं आजकल जो भी देश में व्यवस्था चलती है वो राजनीति के द्वारा ही चलती है। नेक्स्ट है चौथा पॉइंट कि ब्रिटिश उद्योगपति रॉबर्ट ओवन वह सबसे महत्वपूर्ण यूटोपियन चिंतक था जिन्होंने बताया कि संतुष्ट श्रमिक ही क्या है वास्तविक। सही बात है, संतुष्ट श्रमिक अगर होगा नहीं तो कोई काम करेगा नहीं, अगर काम करेगा नहीं तो देश का विकास होगा नहीं, देश का विकास नहीं होगा तो मानव क्या है यानी वो देश पिछड़ता चला जाएगा। तो ये था हमारा दीर्घ उत्तरीय के पांचों प्रश्नों का हल। आइए अब क्या है एक सुमेलित करना है, अब उसको हम लोग हल करते हैं।
चलिए, तो यहाँ पर दिया है दास कैपिटल। तो दास कैपिटल, दास कैपिटल जो है वो लिखा गया था कार्ल मार्क्स के द्वारा, ठीक है। चेका, चेका क्या है बउआ? चेका जो था वो गुप्त पुलिस संगठन था। नई आर्थिक नीति, नई आर्थिक नीति लाया गया था लेनिन के द्वारा। कार्ल, कार्ल मार्क्स की मृत्यु अठारह सौ तिरासी में, स्टालिन की जो था, स्टालिन जो 1953 में। तो ये था हमारा सुमेलित करें का उत्तर। और इसके साथ हमारा क्या है, चैप्टर नंबर 2 हमारा समाप्त हो गया। तो I hope video पसंद आए। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, नहीं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना मिले। तो अगर आपने पिछली वीडियो नहीं देखी, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, या फिर जैसे ही वीडियो समाप्त होगी आपको वहाँ पर वीडियो देखने को मिल जाएगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।